टीम इंडिया के स्टार तेज गेंदबाज मुहम्मद शमी की खिलाफ उनकी पत्नी हसीन जहां ने जहर देकर मारने की कोशिश करने का मामला दर्च तो करवाया ही साथ में शमी के साथ हुई अपनी एक बातचीत की ओडियो रेकॉर्डिंग भी पेश की है जिसमें शमी सेक्स को लेकर हसीन से बात कर रहे हैं भावनात्मक रूप से आहत हसीन जहान ने पत्रकारों को एक ओडियो क्लिप सुनाई, जिसमें शमी अपनी बेवफाई को स्विकार कर रहे है हसीन जहान ने कहा, गुरुवार को शमी ने कहा था कि मेरी मानसिक स्थिती स्थिर नहीं है जहान ने कहा, अब तक मैंने कोई भी विरुधा भासी विवरंड नहीं दिया है मैंने आपको रेकॉर्डिंग सुनाई जिसमें वेह अपने तमाम अवैध संबंधों को स्विकार कर रहे है अब किसकी मानसिक स्थिती अस्थिर है, आप देख सकते हैं उन्होंने कहा, मुझे बहुत कुछ जेलना पड़ा है इससे पहले मुझे इस बारे में कोई मदद नहीं मिली मैंने बहुत कोशिश की इसलिए मैंने फेस्बुक पर शमी की सभी गलत हरकतों को पोस्ट करने का फेसला किया मेरा फेस्बुक पर गंदगी फेलाने या लोगों का मनुरांजन करने का कभी कोई इरादा नहीं रहा